अगर आपके पास भी आधार कार्ड और पैन कार्ड है तो आपको ज़बरदस्त झटका लगने जा रहा है। जी हाँ, सरकार की तरफ से बड़ी चेतावनी दी गई है। जिन व्यक्तियों के पास आधार कार्ड और पैन कार्ड है उन पर एक हज़ार रुपये का जुर्माना लगाया जा रहा है। और आप सभी यह बात भली भांति जानते हैं कि आधार कार्ड के बिना कोई भी कार्य अब नहीं हो सकता है और साथ ही पैन कार्ड भी बहुत ही महत्वपूर्ण दस्तावेज है। इसलिए सरकार की तरफ से एक महत्वपूर्ण कार्य करने के लिए कहा गया है, अगर आधार कार्ड और पैन कार्ड धारक यह कार्य नहीं कराते हैं तो उनको एक हज़ार रुपये का जुर्माना देना पड़ेगा। और हो सकता है कि यह एक हज़ार रुपये जुर्माना बढ़ाया भी जा सके, यानी कि यह दो हज़ार रुपये भी हो सकता है और पाँच हज़ार रुपये भी हो सकता है। और यह आधार कार्ड और पैन कार्ड धारक को कार्य कराना बहुत ही ज़रूरी है। अब वह कौन सा कार्य कराना होगा और किन किन पर यह एक हज़ार रुपये का जुर्माना लगाया जा रहा है उसके बारे में हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने जा रहे हैं। बस आपसे हमारा निवेदन है कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए और आप हमारे साथ अंत तक बने रहिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको तमाम जानकारी देते हैं। देखिए, पैन कार्ड और आधार कार्ड रखने वालों के लिए यह एक बुरी खबर साबित हो सकती है। दोस्तों, जिन लोगों के पास आधार कार्ड है और पैन कार्ड उन्होंने बनवा रखा है तो अब उनको एक एक हज़ार रुपये का जुर्माना देना पड़ेगा। वह व्यक्ति चाहे देश के किसी भी कोने में क्यों न रहता हो, किसी भी राज्य में क्यों न रहते हो, यह कार्य सभी देशवासियों को कराना होगा, अन्यथा वह एक हज़ार रुपये का जुर्माना या फिर अधिक जुर्माना भी उन्हें देना पड़ सकता है। साथ ही चाहे वह महिला हो या फिर पुरुष हो, सभी के लिए सरकार की तरफ से नियम एक जैसे ही बनाए गए हैं, यानी कि यह कार्य सभी व्यक्तियों को कराना है, सभी महिलाओं को कराना है। जिन व्यक्तियों के पास, जिन महिलाओं के पास आधार कार्ड है और पैन कार्ड उन्होंने बनवा रखा है। अब कौन सा कार्य कराना है, चलिए उसके बारे में भी हम आपको बता देते हैं। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए और दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर भी करिएगा। अब देखिए दोस्तों, आपको बता दें कि जो भी व्यक्ति यह कार्य नहीं कराता है तो उनका पैन कार्ड निरस्त हो जाएगा, जिसको दोबारा से चालू कराने के लिए पाँच हज़ार रुपये से लेकर दस हज़ार रुपये तक का भी जुर्माना देना पड़ सकता है। अब क्या कार्य कराना है यहाँ पर आप ध्यान दीजिएगा। देखिए, आपको बता दें कि केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड ने aadhar card linking नहीं होने की वजह से 11 करोड़ से अधिक पैन कार्ड को निरस्त कर दिया है। यानी कि ऐसे पैन कार्ड लाभार्थी जिन्होंने आधार लिंकिंग नहीं कराया है, उनके पैन कार्ड को निरस्त किया गया है। यह जानकारी सूचना के अधिकार के तहत मिली है। आरटीआई में पूछे गए सवाल का जवाब देते हुए कुल मिलाकर लगभग 11 करोड़ 50 लाख पैन कार्ड निरस्त यानी कि निष्क्रिय किए गए हैं। क्योंकि दोस्तों, वह समय सीमा से पहले आधार कार्ड से लिंक नहीं थे। आप सभी जानते हैं कि पैन कार्ड एक ऐसा दस्तावेज है जिसके बिना आप अपना अकाउंट ओपन नहीं करा सकते हैं, या फिर आप डीमैट अकाउंट ओपन कराना चाहते हैं तो वह भी नहीं करा सकते हैं। तो कई बड़े ऐसे कार्य हैं जिनके बिना, यानी कि जो पैन कार्ड के बिना आप करा ही नहीं सकते हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि 30 जून को आधार कार्ड और pen card linking की डेडलाइन खत्म हुई थी। आरटीआई के जवाब में बताया गया है कि भारत में 70 करोड़ 24 लाख पैन कार्ड धारकों में से सत्तावन करोड़ 25 लाख में अपने आधार कार्ड और पैन कार्ड यानी कि पैन कार्ड को आधार कार्ड से जोड़ा है। 12 करोड़ से अधिक पैन कार्ड जिसमें से 11 करोड़ 50 लाख निष्क्रिय हो चुके हैं, आधार कार्ड से नहीं जुड़े हुए हैं। हालांकि इन पैन कार्ड को एक हज़ार, इन पैन कार्ड धारक को एक हज़ार रुपये का जुर्माना देकर दोबारा से सक्रिय किया जा सकता है। यानी कि जिन व्यक्तियों के, जिन महिलाओं के पैन कार्ड निष्क्रिय हो चुके हैं और वह दोबारा से चालू कराना चाहते हैं तो उन्हें एक हज़ार रुपये का जुर्माना देना ही होगा। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि आपका पैन कार्ड दोबारा से चालू हो सके तो आपको एक हज़ार रुपये का जुर्माना देना ही होगा, तभी आपका पैन कार्ड दोबारा से सक्रिय हो पाएगा। हालांकि सरकार इस जुर्माने को बढ़ा भी सकती है, जिसमें पाँच हज़ार से दस हज़ार रुपये तक भी यह जुर्माना कर सकती है। हालांकि अभी लाभार्थियों से, पैन कार्ड धारकों से, आधार कार्ड धारकों से यह अभी केवल एक हज़ार रुपये का जुर्माना लिया जा रहा है। अब दोस्तों, यहाँ पर अगर आप चाहते हैं कि आपका जो पैन कार्ड है वह सक्रिय रहे और आप दोस्तों एक हज़ार रुपये का जुर्माना जमा करें और अपना दोबारा से पैन कार्ड जो है सक्रिय कराएं। तो ये थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। आई होप आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। आपसे हम निवेदन करते हैं कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करिएगा। चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को भी आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ऑनलाइन फॉर यू चैनल माध्यम से आपको सभी जानकारी, सही सटीक जानकारी दी जाएगी yojana online for you channel के माध्यम से। धन्यवाद।